तो सबसे पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप मेरा चैनल सब्सक्राइब करें फॉर मोर वीडियोस। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो ये है कि मैंने कुछ सवाल निकाले हैं जो Sindh police test में आ चुके हैं, पास MCQs हैं वो। तो सबसे पहले जो हमारा सवाल है वो ये है कि शेख मुजीब रहमान ने सिक्स पॉइंट कब दी थी, जो इसका जवाब है फरवरी 1966 में उसने दी थी। तो जो दूसरा सवाल है जो आ चुका है वो ये है कि सिंध जो है मुंबई से कब अलग हुई थी, तो सिंध जो है मुंबई से 1935 में अलग हो गई थी। जो तीसरा सवाल है हमारा वो ये है कि किस मैगज़ीन ने जो है जिन्ना को क्रिटिसाइज़ किया था जब वो गवर्नर जनरल बन, बना था, तो तो उसका नाम है इकोनॉमिस्ट मैगज़ीन थी वो जिसने क्रिटिसाइज़ किया था। तो उसके बाद जो हमारा सवाल है वो ये है कि Muslim suffering under the Congress rule किसने लिखा था, तो जिसका जवाब है फजल हक ने लिखा था। ये भी काफ़ी बार आ चुका है, इसे लाजमी आप नोट कर लें। उसके बाद जो हमारा सवाल है वो ये है कि किसने फतवा जारी की थी मुस्लिम लीग के ज्वाइन ना करे आप, तो उसका वो जवाब है मौलाना हुसैन अहमद मदनी ने फतवा जारी की थी मुस्लिम लीग के ख़िलाफ़। उसके बाद जो हमारा सवाल है वो ये है कि कायद आज़म को काफिर आज़म किसने की एक मतलब कि एक लेबल लगा लिया था, तो इसका जवाब है जमीयत उलमा हिंद ने कायद आज़म को काफिर आज़म निकले किया था। उसके बाद जो हमारा सवाल है कि सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस जो थी वो 1931 में रखी गई थी, याद करें सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस। उसके बाद जो हमारा सवाल है वो ये है कि डॉन जो न्यूज़पेपर है वो कब स्टार्ट हुई थी, जो उसका जवाब है 1942 में स्टार्ट हुई थी और उसका जो फाउंडर है वो कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना थे। उसके बाद जो हमारा सवाल है वो ये है कि फैसलाबाद का पुराना नाम आ, मतलब पुराने से नया नाम कब चेंज हुआ, तो उसका जवाब है 1977 में। तो उसके बाद जो हमारा सवाल है वो ये है कि कौन सा पाकिस्तान का शहर है जिसे स्विट्ज़रलैंड ऑफ पाकिस्तान कहा जाता है, तो इसका जवाब है स्वात, क्योंकि वो बिल्कुल सिमिलर हैं एक दूसरे से। उसके बाद जो हमारा जवाब है वो ये है कि क्वेटा का पुराना नाम क्या है, तो उसका जवाब है शलकोट जो है क्वेटा का पुराना नाम है। उसके बाद जो हमारा सवाल आता है जो काफ़ी टेस्ट में आ चुका है कि वो ये है कि पाकिस्तान ने कब यूएनओ को ज्वाइन किया था, तो उसका जवाब है 19 सितंबर 1947 ने सेवन में पाकिस्तान ने यूएनओ ज्वाइन किया था। उसके बाद जो हमारा सवाल है कि वो लास्ट वाइसरॉय ऑफ इंडिया कौन थे, तो वो उसका जवाब जवाब है लॉर्ड माउंटबेटन, उसका जवाब ये भी काफ़ी बार आ चुका है, इसके आप देख लें। उसके बाद जो हमारा सवाल है कि ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन जो किसने फॉरवर्ड किया था और कब किया था, तो इसका जवाब है लियाकत अली खान ने और ट्वेल्व मार्च 1949 में ये फॉरवर्ड हुआ था। उसके बाद जो हमारा सवाल है वो ये है कि जो स्टेट बैंक है वो कब इनॉग्रेट हुई थी, तो वो कायद आज़म ने किया था और वो डेट थी ना फर्स्ट जुलाई 1948।
उसके बाद जो हमारा सवाल है कि Songs of Blood and Sword book जो फ़ातिमा भुट्टो ने लिखा था, तो ये भी काफ़ी बार आ चुका है। इसने अपने अब्बू पे ये बुक लिखा था। उसके बाद जो आ, हमारा सवाल है वो ये है कि लाहौर का पुराना नाम क्या है? तो लाहौर का जो पुराना नाम है वो है महमूदपुर। ये आप जहन में रख लीजिए, काफ़ी बार आ चुका है। तो उसके बाद जो लास्ट सवाल मैंने निकाला है जो, जो आ चुका है वो ये है कि जब मोहम्मद बिन कासिम सिंध में आया था तो हैदराबाद का क्या नाम था? तो उसका हैदराबाद का जो नाम था वो है था नेरून कोट, उसका नाम था हैदराबाद का। तो मैं आप सबसे लास्ट में रिक्वेस्ट करूंगा कि आप मेरा चैनल सब्सक्राइब करें फॉर मोर वीडियोस, और आपकी बड़ी बड़ी मेहरबानी। Thank you very much.